फर्स्ट वीडियो में आप लोग को बताए थे डीजे फाइनेंस कैसे करवा सकते हैं, dj loan par kaise le सकते हैं। बहुत सारे कमेंट रहे थे कि डीजे फाइनेंस करवाने टाइम क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, जीएसटी लगेगा या नहीं लगेगा। तो हम इस वीडियो में आपका सब आपका कंफ्यूज क्लियर करने वाले हैं, क्या क्या लगने वाला है इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। फर्स्ट वीडियो आप नहीं देखा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाकर वहाँ से देख सकते हैं। और इस वीडियो में आपको बताएंगे डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगने वाला है। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसा ही वीडियो आप सभी लेकर आता रहता हूँ। अभी तक मेरे Instagram id को फॉलो नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाकर वहाँ से फॉलो कर सकते हैं। अगर कुछ भी प्रॉब्लम होती है फाइनेंस करवाने टाइप मेरे से बात भी कर सकते हैं, मैं आपका पूरा हेल्प करूँगा। तो मेरा भी एक हेल्प कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
फर्स्ट वीडियो आप लोगों को बताए थे dj loan par kaise le सकते हैं। इस वीडियो में आपको बताने वाले डीजे लोन करवाने टाइम क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स देना होगा। बहुत सारे कमेंट भी आ रहे थे कि डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेगा, इस पर एक वीडियो बनाइए सर। तो दोस्तों हम आपके लेकर आ गए हैं डीजे लोन करवाने टाइम क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स देने की आवश्यकता पड़ सकती है। आप अगर लेना चाहते हो तो आप सब कुछ डॉक्यूमेंट्स अभी से ही रेडी कर लीजिए, अब तभी आप जाकर लोन पर ले सकते हैं डीजे। मैं आपको एक बात बता दे, बता देना चाहता हूँ, अगर आप लोन लेना चाहते हो तो आपको शॉप पर जाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि शॉप वाले लोन नहीं देते हैं, फाइनेंस नहीं करते हैं। तो आप बैंक जाइए, बैंक से लोन मिलेगा। कैश से आपको डीजे खरीदना होगा या और कुछ भी खरीदना चाहते हैं तो आप खरीद सकते हैं। ये लोन Pardhan mantri mudra योजना के तहत लोन मिलता है। इसमें तीन कैटेगरी का लोन आता है। फर्स्ट आता है शिशु लोन, और दूसरा होता है किशोर लोन, और तीसरा होता है तरुण लोन। फर्स्ट लोन की बात करूँ तो शिशु लोन में आप पचास हज़ार रुपया तक लोन ले सकते हैं। इसमें आप छोटा मोटा व्यवसाय कर सकते हैं, बिजनेस कर सकते हैं। और दूसरा होता है किशोर लोन के तहत आप पाँच पचास लाख पचास हज़ार से सॉरी पचास हज़ार से पाँच लाख रुपया तक लोन ले सकते हैं। और तरुण लोन की बात करें तो आप पाँच लाख से दस लाख रुपए तक लोन ले सकते हैं। आप डिसाइड आपको डिसाइड करना है कि कौन सा लोन हमको लेना है। दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि लोन कहाँ से मिलेगा। मैं आपको बता दूँ, कहीं भी आप जाकर आसपास के बैंक में जाकर संपर्क कर सकते हैं। जाकर बोलिएगा हमको Pardhan mantri mudra योजना के तहत हमको लोन चाहिए, हमको ये बिजनेस करना है, जो आपको बिजनेस करना है आप बता दीजिए, वहाँ से आपको लोन पास कर दिया जाएगा। एक और बात बता दूँ, अगर आपका बैंक में क्रेडिट अच्छा रहेगा तो आपको लेन देन अच्छा हुआ रहेगा तो आपको दो से तीन दिन में लोन पास हो जाएगा। अगर आपके पास नहीं रहेगा तो बैंक वाले रिजेक्ट भी कर सकते हैं। मुद्रा लोन से आप अगर दो लाख से नीचे तक का सामान लेना चाहते हैं या डीजे लेना चाहते हैं या टेंट बिजनेस स्टार्ट करना, कोई भी बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स देने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। दो पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो लगेगी जो कि बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए, और एक मुद्रा आवेदन पत्र मिलेगा, बैंक से ही आपको दे देंगे, बैंक वाले देंगे कि आप इसको फॉर्म फिलअप कीजिए, वहाँ भर दीजिएगा, आपको दो फोटो दीजिएगा। उसके बाद छः महीने का बैंक स्टेटमेंट देना होगा। उसके बाद आपका कहाँ रहते हैं उसका एड्रेस प्रूफ भी देना होगा। अगर एड्रेस प्रूफ नहीं है तो वोटर आईडी कार्ड भी दे सकते हैं। इनकम प्रूफ भी देना होगा आपको, या पहले ही हम आपको बता दें। अगर बैंक में लोन लेना जाना जाते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए। अगर आप सैलरीड है, सरकारी नौकरी करते हैं तो आपको अकाउंट स्टेटमेंट भी देना होगा। अगर आप प्राइवेट कंपनी से में काम करते हैं तो आपको कंपनी से पे स्लिप बनवा कर भी देना होगा। इसके बाद आती है बैंक स्टेटमेंट, छः मंथ का देना होगा।
बैंक वाले चेक करते हैं बैंक से कितना लेन देन हुआ है, यही सब चेक करते हैं। और आ, और मैं आपको बता दूं दोस्तों, दो लाख से कम का लोन में आपको डॉक्यूमेंट्स ज़्यादा कुछ देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आप जहां से बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, डीजे बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं और कुछ बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, वहां का एड्रेस प्रूफ आपको देना होगा, वहाँ का एड्रेस प्रूफ देना होगा। अगर आपके पास जीएसटी रजिस्टर है तो आपको कागज़ भी देना होगा। अगर आपके पास जीएसटी नहीं है तो आप जीएसटी भी नहीं दे सकते हैं। बैंक वाले बताएंगे कि ये फॉर्म भरिए तो उसके बाद आपको लोन मिल जाएगा, ज़्यादा कुछ ज़रूरत नहीं है आपको देने की। दोस्तों आजकल के समय में सभी बैंक ये लोन दे रहे हैं। आप सोचते होंगे कि ब्याज कितना देना होगा। मेन पॉइंट और हर कोई सोचता है कि ब्याज हमको कितना देना देना होगा। तो प्रति वर्ष की बात करो दस से बारह परसेंट जितना चलता है उसके हिसाब से अगर बैंक से संपर्क करते हैं तो वो आपको बता देंगे इतना ब्याज लगेगा, उसके हिसाब से आप लोन ले ले सक ले सकते हैं। आपको डिसाइड करना कि आपको कितना लोन लेना है, उसके हिसाब से आपको जाकर बैंक में बात करना होगा। और आपको मैं बता दूं, डीजे फुल सेटअप का जो प्राइस लिस्ट आपको बनवा कर बैंक में देना होगा। बैंक वाले मांग सकते हैं कि आपका प्राइस कितना है, कितना का आपका सामान है, कितना का बिजनेस करना चाहते हो, उसका भी प्राइस लिस्ट बनवा कर देना होगा। उसके बाद एड्रेस प्रूफ भी देना होगा जहां आप बिजनेस करना चाहते हैं। आपके पास जाति प्रमाण पत्र है तो वो भी दे सकते हैं, अगर नहीं भी तो कोई बात नहीं है, तो आप दे सकते हैं। अगर आप टाइम टू टाइम हर मंथ हर मंथ आप पैसा जमा कर सकते हैं तभी ये लोन ले, वरना लोन ना ले, क्योंकि बाद में प्रॉब्लम आ जाती है। अगर बाद में कुछ लोन की आवश्यकता पड़ती है तो आप लोन नहीं ले सकते हैं, क्योंकि आपका क्रेडिट ख़राब हो जाता है। तो इसके हिसाब से आप सोच समझ कर लिए अगर लोन लेना चाहते हैं तो अगर आप टाइम टू टाइम भरते हैं तभी लोन ले, वरना मेरे हिसाब से नहीं लेना चाहिए। आप आपको डिसाइड करना कि लोन लेना है या नहीं लेना है। आपको आरटीआई भी मांग सकता है, जो कि जितना भी आपका स्टेटमेंट होगा उसका आरटीआई की अपना इनकम प्रूफ कितना है ये सब भी मांग सकता है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो की आपको पूरी हेल्प मिलेगी। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि लॉकडाउन के बाद बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं डीजे से रिलेटिव, लोन से relative, DJ market, car market, bike market, हर तरह के वीडियो मेरे चैनल पर आने वाला है। बस लॉकडाउन खत्म हो जाए उसके बाद बहुत सारे वीडियो आने वाला है, तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। अगर लोन लेने लेने टाइम अगर कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो मेरे Instagram id से बात कर सकते हो, वहाँ से हम आपको बात बताएंगे कैसे आपको लेना है। डॉक्यूमेंट्स आप रेडी करके ही बैंक में जाइएगा तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम, ऑल द बेस्ट।